Okay so yes hey to all, कैसे हो तुम सभी लोग? I hope so you guys are all good. और आज की ये वीडियो एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about the most important chapters of physics. Over to that मैं तुमको ये भी बता रहा हूँ कि कोई भी एक चैप्टर जो है उसकी लाइक लेवल क्या है, वो एक ईजी चैप्टर है, वो एक हार्ड चैप्टर है, या फिर एक मीडियम लेवल का चैप्टर है, उसके साथ साथ वो कितना स्कोरिंग है। And over to that the most important thing is कि अपनी प्लीज जो भी टेक्स्ट बुक है उसको उठा के बैठ जाना, क्योंकि हर एक चैप्टर में मैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट पार्ट्स, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को भी जो ना अंडरलाइन कराने वाला हूं। So this video it is the most important video if you are starting your preparation for any particular subject. इस सीरीज की कोई भी वीडियो को तुम उठा सकते हो। आज हम लोग स्पेसिफिकली Physics सब्जेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं। सो नाउ लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले तो देखो मैं तुमको बता दूं, जो पहला चैप्टर है फोर्स। अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो लेवल की अगर हम बात करें so it's a very easy chapter in my opinion, ये काफी इजी चैप्टर है। ओवर टू दैट सबसे पहले तो इसके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स भाई, बेसिक ऑफ फोर्स, फोर्स के जो ना कुछ बेसिक चीजों को समझ लो सबसे पहले तो, that is the most important thing. उसके बाद में जो ना टॉर्क और कपल, भाई देखो ऑब्वियसली पूरा चैप्टर is it is like based on moment of force, तो वो चीज समझो टॉर्क को। और फिर कपल जो ना इट्स अ स्पेशल केस, वो भी समझ लो कि भाई टॉर्क के बाद में आप कपल की जो एक प्रॉपर ट्रांजिशन, मतलब टॉर्क जो ना एक तरीके से आपका टर्निंग इफेक्ट के लिए होता है, कपल रोटेशन के लिए होता है। तो ऐसे जो ना पूरे, अ, लाइक एक जो है प्रॉपर लेआउट में समझते चलना। Example of torque and couple जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये आ सकते हैं एग्जाम्पल्स तुम्हारे जो है क्वेश्चन में डायरेक्टली। और उसके बाद में सेंटर ऑफ ग्रेविटी को अच्छे तरीके से समझ लेना, क्योंकि मेरे हिसाब से एक से दो मार्क के क्वेश्चंस जो है इसके थ्रू आ ही आ सकते हैं। उसके बाद में प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट्स, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि भाई इसके थ्रू जो जितने भी तुम्हारे लाइक रूलर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं ना, वो इसके थ्रू बन रहे होंगे। And over to that you guys are having uniform circular motion, जिसपे लाइक एक तरीके से ऐसा मुझे लगता है कि हाँ इससे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। अच्छा, इसका एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है which is the centrifugal force, centripetal force, वो भी एक बार अच्छे तरीके से देख लेना। So these are all the important concepts in the chapter force. आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे ही पहले I just want to tell you about the most important thing, and that is the accelerate batch for the ICSE class 10 2025 students. ये एक ऐसा बैच है जहां पर जो है by just the date of tenth of July तुम जो है अपने सिलेबस को कंप्लीट भी कर सकते हो, रिवाइज भी कर सकते हो। ये एक बहुत ही तगड़े लेवल की चीज है जिस पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स, टॉपर्स, टीचर्स, तुम्हारे प्रणय भैया की महीनों की मेहनत लगी है, तब जाकर के ये चीज जो ना बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए डिजाइन हो पाई है। इसके बारे में अगर मैं तुमको बता दूं तो the classes here are one on one interactive, तुम माइक खोल करके डाउट पूछ सकते हो। Over to that you get all your subjects by the master teachers of Clarify Knowledge. यहाँ पर तुमको master teachers of Clarify Knowledge पढ़ा रहे होंगे, प्लस तुम्हारे प्रणय भैया भी पढ़ा रहे होंगे। And I will be covering PCMB, uh, like PCB and HCG. उसके साथ साथ, uh, like this also provides you with the notes, DPPs, e books. And over to that हमने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, हमने नेशनल टॉपर्स को नॉर्मल स्टूडेंट्स के साथ जोड़ा है, तो you get the one on one to one mentorship sessions from the national toppers.
Over to that you are getting दो बार का सिलेबस कंप्लीशन एंड उसके साथ साथ तुमको free question bank, sample question paper books, test series, हर एक चीज हम प्रोवाइड कर रहे होंगे। Test series, it is a AI integrated platform जहां पर तुम बढ़िया तरीके से टेस्ट दे सकते हो। और उसके साथ साथ we all be providing with the dedicated PYQ solving, मतलब जो PYQs it they are the most important thing, उनको हम डेडिकेटेडली सॉल्व करा रहे होंगे। अच्छा, एक चीज की मैं तुम्हें गारंटी दे सकता हूं कि भाई अगर आपने इसको अच्छे तरीके से फॉलो किया, there is a hundred percent guarantee that you all score ninety percent plus. तो तुम इसको अभी के अभी इसमें एनरोल कर सकते हो from our, like from the link given in the description box and that will redirect you to the app और वेबसाइट, या फिर तुम हमारे काउंसलर से भी कनेक्ट कर सकते हो। You guys can use the coupon code Pranay fifteen hundred, like fifteen hundred, so that you will be getting the additional discount of flat fifteen hundred rupees. तो तुमको जो ना course just five triple nine rupees का पड़ेगा फॉर द एंटायर ईयर। तो Enroll now, अभी के अभी जो ना अपनी क्लास टेंथ को ट्रैक पे लेके आओ। उसके बाद में अगर अभी हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाते हैं, that is work power energy. Level की बात करें, मीडियम लेवल का चैप्टर है, ज्यादा कुछ इसमें जो ना एज एन ऐसे बहुत ज्यादा कठिन नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी चीजें हैं जो समझनी पड़ती है, जैसे कि बेसिक्स ऑफ वर्क, पावर और एनर्जी को समझो, फिर एक्सप्रेशन ऑफ वर्क को समझो और उसके केसेस को समझो कि कब वो लाइक पॉजिटिव नेगेटिव कब होता है। उसके बाद में different ways to form formula of power, क्योंकि दो तरीके से बनता है, एक तो जनरली वही है कि वर्क अपॉन टाइम कर दिया, उसके बाद में एक जो है तुम्हारा जो फोर्स के और वेलोसिटी के साथ बन जाता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जी को समझो क्योंकि इस पर गारंटेड क्वेश्चंस आते हैं, और उसके बाद में वर्क एनर्जी थ्योरम को समझ लो क्योंकि वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो ये वाला चैप्टर में ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हो गई। देन उसके बाद में the next chapter is machines. भाई एक बहुत ईजी लेवल का चैप्टर, बेसिक्स ऑफ मशीन्स को समझ लो, लाइक मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, वेलोसिटी रेशियो क्या होता है, एफिशिएंसी क्या होता है, actual machine versus ideal machine guaranteed एक क्वेश्चन आता ही आता है, इसको भी देख लेना। उसके बाद में लीवर्स की बात करूँ तो एग्जाम्पल्स को समझ लो, इसकी मेरी कुछ ट्रिक्स है, मेरा लेक्चर ऑलरेडी आउट हो, लाइक हो रखा है यूट्यूब पे, उसको देख लेना, सारा चैप्टर ही अच्छे तरीके से निपट जाएगा। पुलिस में ब्लॉक एंड टैकल सिस्टम को बढ़िया तरीके से समझ लेना, ठीक है। उसके बाद में अगर हम आगे बढ़ते हैं, so refraction through plane surfaces, भैया ये जो है लेकर के एक हार्ड चैप्टर है काफी ज्यादा। अभी यूट्यूब पे मैंने इस साल के लिए इसको कवर नहीं कराया, मैं कराऊंगा बहुत जल्दी। इसमें जो है लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन पढ़ना है, know about the refractive index portion बहुत अच्छे तरीके से ग्लास स्लैब एक्सपेरिमेंट को पढ़ लो, और उसी में फिर जो एक लेटरल डिस्प्लेसमेंट का पोर्शन होता है उसको पढ़ लेना है, रिवर्सिंग ऑफ लाइट रेस को पढ़ लेना है अपन को, फिर उसके बाद में रिफ्रैक्शन इन प्रिज्म पढ़ लेनी है, क्रिटिकल एंगल और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पढ़ लेना है। ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, और एप्लीकेशन ऑफ रिफ्रैक्शन को भी पढ़ लेना, एक एडिशनल चीज और बता रहा हूं। उसके बाद में अगर हम आगे बढ़ते हैं, so now refraction through lenses, इस चैप्टर को अगर मैं मार्क करूंगा तो I will be marking it on the level of medium, क्योंकि ये एक बहुत ज्यादा कुछ कठिन चैप्टर नहीं है, लेकिन हाँ चीजें कुछ याद रखनी है, बैक टू बैक चीजों को याद रखना पड़ेगा। सो रे डायग्राम्स के रूल को याद रख लो। उसके बाद में know about the basic points like optical centre कहाँ होता है, principal axis, centre of curvature, radius of curvature, ये सारी चीजें। Cases of both mirrors like concave और कॉन्वेक्स मिरर्स में क्या केसेस होते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो है मैग्निफिकेशन को समझ लो और रियल लाइफ एप्लीकेशंस को समझ लेना। So these are the most important things. उसके बाद में अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं So the next chapter is spectrum. अब ये स्पेक्ट्रम क्या है? It's a very easy chapter in my opinion. Dispersion spectrum को समझो, जैसे कि विबग्योर, विबग्योर को अच्छे तरीके से समझ लेना बॉस। उसके बाद में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को एक रो में समझ लो, प्रॉपर्टीज और उनके यूजेस समझ लो, पूरा चैप्टर ऐसे ही डन हो जाएगा, आधे घंटे का चैप्टर भी नहीं है ये। उसके बाद में अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं, so now the chapter sound, it's a medium level का चैप्टर। इसमें बस जो ना तीन चार चीजें ही हैं जिनके अराउंड जो है चीजें बार बार रोटेट होती रहती हैं। So those are like properties of the sound waves, कि जैसे एम्पलीट्यूड क्या होता है, फ्रिक्वेंसी क्या होती है, फिर उसी एम्पलीट्यूड से वो लाउडनेस बना देंगे, फ्रिक्वेंसी से पिच बना देंगे, तो वही सब लगा रहता है। Formula of echo and sonar, resonance और एग्जांपल्स को समझ लो, डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स को समझ लो। इसी में मैं बात कर रहा हूँ about the amplitude, pitch, frequency, जितनी भी सारी चीजें हैं तो उनके बारे में जो ना अच्छे तरीके से देख लेना। उसके बाद में the next chapter is current electricity, a hard chapter इन बच्चों के ओपिनियन में ये एक हार्ड चैप्टर है और होता भी है कहीं ना कहीं, क्योंकि बेसिक्स ऑफ चार्ज देखो फर्स्ट ऑफ ऑल और करंट्स को जो ना लेकर के अच्छे तरीके से समझ लेना, resistance, conductance, super conductors, resistivity. अब तुम ये कुछ तो जो ना बच्चे ओवर हाइप भी करते हैं कि ये तुम ये सारी चीजों को देख करके समझ रहे हो कि भैया कितनी कठिन चीज है, कितने कठिन कठिन वर्ड्स है। मतलब लिटरली मैं अगर अभी मुझे जो ना अगर मुझे ऐसा करना होता ना, मैं ये चारों चीजें तुमको एक मिनट में समझा देता। उसके बाद में length and area of the wire, इस पर बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं भैया। Parallel and series circuit question जो आते हैं प्लीज कर लेना, आएँगे पाँच से छह मार्क्स के, hundred and one percent. Heat पढ़ लेना इन द वायर, जो तुम्हारा एक फॉर्मूला नहीं होता है आई स्क्वायर आर टी वाला, ठीक है, ये वाला जो है ना फॉर्मूला अच्छे तरीके से रख, लाइक याद रखना। Electricity unit in the households, ठीक है, तो वो जो के डब्ल्यू एच मीटर वाले क्वेश्चन आते हैं वो भी याद रख लेने। उसके बाद में जो है हाउस होल्ड सर्किट्स, एक easy chapter structure of electricity, like electricity समझ लो कि जनरेशन से सप्लाई तक कैसे उसमें जो ना कैसे कैसे स्टेजेस इंडस्ट्रीज लेवल पे जो है डिवाइडेड है। उसके बाद में रिंग सिस्टम को समझ लो, इंस्ट्रूमेंट्स यूज्ड लाइक फ्यूज को समझ लो, एमसीबी को समझ लो, स्विचेस को समझ लो, तो इनको अच्छे तरीके से देख लेना। स्टेयरकेस वायरिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन, इसको भी देख लेना। उसके बाद में ये नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, एक ऐसा चैप्टर जो बच्चों के दिमाग की धज्जियां उड़ा देता है। तो इसके बारे में अगर मैं बात करूं, हार्ड लेवल का चैप्टर है। सबसे पहले तो ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट समझो, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती हैं समझो, फिर उसके बाद में राइट हैंड थंब रूल समझो, फिर उसके बाद में मैग्नेटिक फील्ड को लूप्स में समझ लो, ठीक है, जैसे सोलेनॉइड्स वगैरह होती हैं। उसके बाद में इलेक्ट्रोमैग्नेट को समझो, देन उसके बाद में फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, तुम देख रहे हो राइट हैंड रूल भी है, लेफ्ट हैंड रूल भी है, दोनों चीजें हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को समझो, एसी डीसी मोटर्स को समझ लो, तो बस तुम्हारा ये पूरा चैप्टर हो जाएगा। तो बस हाँ भाई ऑब्वियसली अब कहने में तो इट्स वेरी इजी कि ये कर लो वो कर लो, लेकिन हाँ ये सारी चीज़ें करना जाओगे टाइम लगेगा, लेकिन फिर भी it's not more than two hours, मतलब ये दो घंटे में हो सकता है इजीली मेरे हिसाब से। उसके बाद में जो है कैलोरीमेट्री हार्ड चैप्टर, क्योंकि इसमें पूरे पूरे न्यूमेरिकल्स है boss. Concept of heat and temperature को समझना है, S H C like specific heat capacity, principle of calorimetry, melting and fusion, latent like latent heat and specific latent heat, हर एक चीज। उसके साथ साथ पी वाई क्यूज और न्यूमेरिकल्स, हर एक चीज तुमको बढ़िया तरीके से जो ना इस वाले चैप्टर में समझ लेनी है। मेन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है that is P Y Qs लगा लो सारे तरीके के भाई, प्लीज इस चैप्टर पे सारे पी वाई क्यूज लगा लेना। उसके बाद में radioactivity, it is a chapter which is like easy chapter in my opinion, ठीक है, ये काफी इजी चैप्टर है। उसके साथ साथ जो इसमें इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स की बात करूं तो स्ट्रक्चर ऑफ एटम, Structure of atom and nucleus, उसके साथ साथ concept of radioactive substances के हाँ होते क्या है एग्जैक्टली। सबसे इंपॉर्टेंट चीज प्रॉपर्टीज, अल्फा बीटा गामा की प्रॉपर्टीज एंड उसकी एमिशन इफेक्ट क्या होता है कि एमिशन कैसे जो है ना जब हो रहा होता है तो न्यूक्लियस पे क्या इफेक्ट पड़ता है। अल्फा अल्फा बीटा गामा का जब लाइक एमिशन होगा तो उससे न्यूक्लियस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये चीज सीख लेना। यूजेस और हार्मफुल इफेक्ट सीख लेना तुम तीनों ही लाइक अल्फा बीटा गामा के। और लास्ट चैप्टर तक अपन ने कवर कर लिया है। So we are done with this video. I hope so तुमने सारी की सारी चीजें जो अपनी टेक्स्ट बुक में लाइक मार्क कर ली होंगी। एंड इफ यू वांट कि मैं बाकी सब्जेक्ट्स पे भी ऐसी ही वीडियोस को ड्रॉप करूं, so I will be dropping that for sure. तुम जो है कमेंट्स में बता देना। If you have found this video helpful तो प्लीज अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। अभी हम तब तक के लिए रखते हैं इस वाले वीडियो में यार इतना ही, मिलते तुम्हारे अपकमिंग वीडियोस में। तब तक के लिए thanks for watching, happy learning, bye bye, love you all, hustle hard, C K O P.